बेलकम टू फिट गैडर जी मैं आपको आज बताने वाला हो पाँच बेजी टेवल्स जो आपके केलेस्ट्रोल को कम करेगा तो इससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब किजिए और बेल को प्रेस किजिए जैसे मेरा हर वीडियो का नॉटिफिके अगर बेलेस्ट्रोल आपके बॉडि में जदा हो गया तो आपको बीमार कर सकता है उससे हाट अट अटेग आता है है प्रॉब्लम आपको भूत सारे आ सकते हैं और गुड केलेस्ट्रॉल आपके ब्लड वैसल के लिए अच्छ है तो देखिए फ्रेंड ज्यादा तर बैड केलेस्ट्रॉल क्यों बढ़ता है आप भार के तले हुए खाते हैं और सॉल्ट खाते ज्यादा नमक सुगर सुगर भी ज्यादा निखाना है आपको नमक भी निखाना है तला हुआ निखाना है ज्यादा इससे आपका बैड केलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा आप फिट भी रहेंगे मैं आपको पाच वेजी टेवल्स बताने वाला हूँ जिससे आपका बैड केलेस्ट्रॉल कम होगा और आपका गुड केलेस्ट्रॉल बरेगा तो देखिए पहला है एग प्लांट्स जिसे ब्रिंजल भी बोलते हैं इसमें एंटियो ऑक्सिदेंट पाया जाता है आप इसे खा सकते हैं जो आपके बैड केलेस्ट्रॉल को कम करेगा फिर दुसरा है लेडिस फिंगर भिंडी भोत घर के किचन में पाये जाता है भिंडी आप खा सकते हैं इसमें फाइवर रहता है जो आपके बैड केलेस्ट्रॉल को कम करेगा फिर तिसरा है ब्रॉकली देख आपके overall body function के लिए अच्छा है तो आप ब्रॉकली खाना च्छी आपको और फिर चवता है गोबी cabbage देखिए गोबी में फाइबर पाया जाता है तो आपको यह खाना च्छी है जो आपके न में और न गत्सक्राइब केली कम करेंगा फिर पाचवाः विटर्गड्स घरला देखिए करेला तो आपको जरूरी खाना प्छी आपके करेगा आपके बलड सुगर को कम करेगा और बैड केलिष्ट्रोल को भी कम करेगा भुज्जन है जो करेला नहीं खाते है तो आपको करेला खाना चीए है आपके बलड को प्यूरिफाइब करता है आपके बोडी के लिए अच्छा यह पाँच वेजी टेवल थे जो आपको खाना चीए जिससे आप हेल्थी रहेंगे आपका केलेस्ट्रोल भी कम रहेगा तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो मिलते नेक सब्सक्राइब चार का बवाँ आपको जजका म सब्सक्राइब कीजिए और यह सब कर